दोस्तों, मेरा थंबनेल देख के आप समझ गए होंगे मैं आज क्या कहने वाली हूँ। आज ना बड़ा गुस्सा आ रहा है, क्योंकि सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं, कुछ लोग आएंगे और कहेंगे कि तुम बड़ी समाज सेविका हो रही, तुम ही ने ठेका लेकर सारा कचरा साफ करने का। तो बेटे, सबसे पहले ना ऐसे लोगों को चप्पलों से कूटने का मन करता है। और सच में जो लोगों का मैं आज वीडियो ये डाल रही हूँ ना, तो उन लोगों को तो अगर मुझे हत्थे पड़ गए, कसम से मैं रोड में चप्पलों से कूटूंगी। क्योंकि कुछ लोग मेरे से अब बोल देंगे कि ये मैडम समाज सेविका ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करती है। बेटे, शब्दों का इस्तेमाल मैं उन लोगों के लिए करती हूँ जो अश्लीलता फैलाए हुए हैं। जो सही लोग हैं मैं उन्हें दिल से सपोर्ट करती हूँ और हर तरीके से सपोर्ट करती हूँ। और रही बात मेरे कहने की, तो आप छोड़िए, लेकिन अगर है तुम में हिम्मत तो ऐसे लोगों के खिलाफ आवाज़ उठाने की आपको हिम्मत क्यों नहीं आती है? क्यों आप सही लोगों का रास्ता रोक देते हो? बहुत गुस्सा है आज मुझे, क्योंकि मैं आ, मुझे कई लोग बोलते हैं इस औरत को कुछ काम नहीं है। नहीं है, क्योंकि जब मैं सोशल प्लेटफॉर्म पे आई थी ना, मैंने कहा था अश्लील लोगों के खिलाफ खड़ी हूँ तो मैं हमेशा एक्टिव रहती हूँ। जो आप चिंता करना छोड़ दीजिए कि मैं दिन भर यूट्यूब पर क्या करती हूँ, क्योंकि मुझे मेरे घर ने परमिशन दी हुई है ऑलरेडी। मेरे लिए अगर आ, कई लोग जो मुझे बोलते हैं अपना घर नहीं देखती है, तो मेरे घर के लिए सारी जिम्मेदारियां उठाने के लिए मेरे घर के परिवार के लोग हैं, वो चाहते हैं मैं इन चीज़ों में आऊँ, तो मेरे लिए आ, सब चीज़ें पॉसिबल हैं, तो उसकी चिंता आप करना छोड़ दीजिए। आज ये औरत की जो हरकतें मैं बताने वाली हूँ ना, उसे देख के यार शर्म आती है और वास्तव में लग रहा है कि अब तो यूट्यूब शायद बंद हो ही जाए। कल एक बच्ची ने कमेंट किया था, आंटी अगर यूट्यूब बंद हो जाएगा हम पढ़ाई कैसे करेंगे? बेटा हमें भी बहुत दुख है, क्योंकि यूट्यूब एक पढ़ाई प्लेटफॉर्म था सोशल मीडिया पे कि हर चीज़ हमें अवेलेबल हो सके, लेकिन यहाँ पे कुछ इस इस तरीके के गंद फैल चुके हैं कि अब हम अपने बच्चों को बचाना बड़ा मुश्किल हो गया है इस प्लेटफॉर्म से। ये औरत तीस साल की एक औरत है, इसका एक वीडियो आता है तेरह साल के बच्चे के साथ, और सुन के ना मेरे पैरों तले जमीन खिसक जाती है जब इस औरत का मैंने वीडियो देखा। गले में वरमाला डालती है लड़के के, लड़का भी इसे डालता है। और सबसे बड़ी बात, इस बच्चे की बात सुन के और भी ज्यादा दुख हुआ। औरत बोलती है दो महीने की प्रेग्नेंट है इस बच्चे से, तेरह साल का बच्चा है, और बच्चा इतनी फॉरवर्डी से इतने गंदे गंदे जवाब दे रहा है, इतने अश्लील बातें कर रहा है कि देख कर ना होश उड़ गए। जिसका भी बच्चा है, जो भी औरत है, क्योंकि अगर औरत है तो ये सोशल मीडिया पर अगर ये वीडियो आ रहा है तो मुझे नहीं लगता ये सच होगा, क्योंकि वीडियो बनाने के लिए, यूट्यूब पे फेमस होने के लिए सब चीज़ें हो रही हैं। इसका मैंने अनुमान लगा लिया है, क्योंकि कोई बंदा वीडियो शूट करता है और ये मैडम साफ शब्दों में उसे बोलती है कि तेरह साल का बच्चा है, मैं इससे प्रेग्नेंट हूँ और मैं इससे शादी कर रही हूँ, और धड़ल्ले से कोई कह रहा है तो भाई सरकार कहाँ सो रही है?
कहाँ गया कानून? बड़ा शर्म आता है इन चीज़ों पे कि हमारी कानून व्यवस्था सो रही है, सोशल मीडिया में ऐसी चीज़ें आ रही है, तो ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों नहीं इस पर कोई आवाज़ उठाता है? मान लीजिए मैंने एक वीडियो बना लिया, ये हज़ार दो हज़ार लोगों तक भी नहीं पहुंचेगा, कहीं तक बात नहीं पहुंच सकती है। अगर आप सब लोग इस पर आवाज़ उठाओगे तो शायद किसी का वीडियो वायरल हो जाए और कानून व्यवस्था इतनी एक्टिव हो जाए कि ऐसे लोगों को सोशल मीडिया से उठाकर फेंक दिया जाए। हमारे इंटरनेट में इतना पावर है ना, ये चीज़ें टिक नहीं सकती अगर पब्लिक आवाज़ उठा दे। पब्लिक आवाज़ उठा दे, ये चीज़ें टिक नहीं सकती अगर सब लोग मिलकर, क्योंकि हम बहुत छोटे हैं, हम समाज से जुड़े लोग हैं, हमारे दिल में दर्द है, हम चाहते हैं गंद को उठा के फेंकें, लेकिन हमारे पास इतनी पावर नहीं, हमारी बात ज़्यादा लोगों तक नहीं पहुंच सकती। लेकिन जो बड़े लोग हैं, बड़े क्रिएटर हैं, जिनके पास लाखों में सब्सक्राइबर हैं, वो इस बात को रखें, ऐसे लोगों के खिलाफ आवाज़ उठाए तो गवर्नमेंट तक बात जरूर जाएगी। और ऐसे सोशल मीडिया पर जो धड़ल्ले से गंदगी फैला रहे हैं, इन चीज़ों पर रोक लगे। वैसे तो यूट्यूब ने बहुत सारे नियम बना रखे हैं, बहुत सारे पॉलिसी के अगेंस्ट अगर कोई काम करता है तो उस पर वो चीज़ें आ जाती है, वो हट जाता है चैनल। लेकिन ये गंदे चैनल को हटाने में किसी का कोई वो नहीं है, सब चल रहे हैं, धड़ल्ले से चल रहे हैं। और ऐसी ऐसी वीडियोज देखी ना, मेरा दिमाग घूम गया और ज़रूरी लगा कि इस पर मैं वीडियो बनाऊं। एक तेरह साल का बच्चा कह रहा है मेरी बच्ची की माँ बनने वाली है। और दोस्तों ऐसे ऐसे शब्द इस बच्चे ने कहे हैं ना, सुनकर दिमाग चकरा जाएगा। हम भी बच्चे पाल रहे हैं और आ, कई लोग बोलते हैं अपने घर पे ध्यान दो, तो बता दूं मेरे बच्चे जब घर पे नहीं होते हैं उस समय मैं सारा यूट्यूब का काम करती हूँ। और जब मेरे बच्चे घर पे होते, मेरी बेटियां बड़ी हैं, एक टेंथ में पढ़ती है, एक इलेवेंथ में पढ़ती है, बहुत समझदार हैं, वो जानती है हमारी माँ जो कर रही है समाज के लिए कर रही है, ऑलरेडी मेरी मदद करती है। इसलिए आप इसकी चिंता मत कीजिए कि मैं क्या करती हूँ, मैं क्या नहीं करती हूँ। अगर हो सके तो समाज के लिए गलत हो रहा है अपना एक कदम बढ़ा लें, अगर नहीं बढ़ा सकते तो प्लीज़ अपने गंदे विचारों को ना थोपें कि दूसरा लोग मजबूर हो जाए आपके लिए भी एक्शन लेने को। तो दोस्तों ये सोशल मीडिया ना बड़ा दुख हो रहा, कभी तो मन करता है यूट्यूब में क्या क्या ही बोलूं, अभी यूट्यूब में जो कचरा फैल गया ना, इसने बड़ा दिमाग खराब कर दिया। और कई कई ऐसी वीडियो आ रही औरतें अपने मतलब क्या ही बोलूं, बोल नहीं सकती हूँ, समझ जाइए, औरतें इतनी वाहियात तरीके से उतर गई हैं। और जो लोग बोलते हैं कि आप क्या कर रही यूट्यूब पे, तो हम यही चीज़ें खोजते रहते हैं दिन भर कि किसको निकाल, हर बार बोलते हैं आज किसको धुलाई कर दी, आज किसको ले आई हो, आज किसको पकड़ के ले आई हो, झूठ बोल रही हो। भाई आप जब सच के लिए नहीं कुछ कर सकते तो अपने घर में बैठो, अपने बच्चों को अच्छी गाइडलाइन दो, अपने गलत कदमों को गलत होने से रोको, किसी का सपोर्ट नहीं कर सकते हो तो। और मैं जानती हूँ इसमें कोई सियाना समझदार व्यक्ति नहीं होगा, वही बच्चे होते हैं ऐसे कमेंट करने वाले जो इस उम्र के होते हैं और वो इस दिशा पे चल रहे होते हैं। कोई सयाना व्यक्ति, कोई माँ, कोई पारिवारिक व्यक्ति, कोई समझदार इंसान ऐसी गलत हरकतों को नहीं करेगा। या मैं समझ सकती हूँ, एक माँ भी हूँ, एक महिला भी हूँ, तो मैं समझ सकती हूँ कोई औरत ऐसी हरकत नहीं कर सकती। ये वही बच्चे हैं जो इस उम्र पे बहक जाते हैं, तो उन बच्चों को अब रास्ते पे लाना तो बहुत मुश्किल है। बहुत डर लगता है अपने बच्चों को, हम घर से बाहर जा रहे हैं कब क्या कर दे, इस बात का खतरा हमेशा बना रहता है। ये आज इस औरत की हरकतें देख के ना सोशल मीडिया पे खुलेआम बोल रही भैया तेरह साल का बच्चे की मैं माँ बनने वाली हूँ और उससे शादी कर रही हूँ, तुम क्या कर लोगे। पूरा वीडियो मैंने नहीं देखा दोस्तों, जैसे मैंने स्टार्ट करा मैंने दो चार उसके लाइन देखे तो मेरा खून खौल गया, तो मैंने वीडियो क्लिक करके मैं वीडियो बनाने बैठ गई हूँ। क्या होगा इस समाज का, क्या होगा इस देश का। सरकार को अगर जल्द से जल्द कोई कदम नहीं उठाया तो बहुत कुछ बहुत कुछ हो जाने वाला है, बहुत कुछ गलत होने वाला है, ऐसा लग रहा है, आभास हो रहा है। ऐसी औरतों का क्या करा जाए यार, बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुकी हैं और इनको डर भी नहीं है एक छोटे बच्चे के साथ, क्योंकि पास्को एक्ट के अंतर्गत आता है कि ये ये कैसी औरतें जिन्हें कानून का पता नहीं, इन्हें पता नहीं है, किसी बड़े अधिकारी तक वीडियो पहुंच गया तो ये पास्को एक्ट के अंदर आता है, नाबालिग बच्चे के साथ यौन शोषण में आता है, उसका कोई बयान मायने नहीं रखता है, उसका सीधे डायरेक्ट उस पर कार्रवाई होती है। अगर आप नाबालिग बच्चे के साथ इस तरीके की घटनाएं होती हैं तो ये यौन शोषण के अंदर आता है, पास्को एक्ट के अंतर्गत आता है, इसकी कोई गवाही नहीं होती, इसका कोई बयान नहीं होते, इसका कोई बेल नहीं होता है। इस बात को समझ जाओ तो सोशल मीडिया पे ऐसे गंद फैलाना छोड़ दो। हमारे यहाँ पे अभी थाने में एक छोटा बच्चा, आ, हमारे थाने के पड़ोस में किसी ने काम पे एक बारह तेरह साल का बच्चा रख लिया था दुकान पे, तो उसको पकड़ के मालिक को जेल हो गई थी, क्योंकि छोटे बच्चे से आ, मजदूरी करवाया जा रहा था, जो कि हमारे देश में नहीं है ये लागू। छोटे बच्चे को नाबालिग बच्चे से घर में काम कराना अपराध की श्रेणी में है, तो क्यों आप उसका यौन शोषण कर रही हो, तो ये अपराध की श्रेणी में नहीं है। तो दोस्तों ये सोशल मीडिया किस क्या रंग दिखाएगा समझ में नहीं आ रहा, इसे रोकना बहुत जरूरी है। अगर नहीं कदम उठाया गया बहुत जल्द पता नहीं कौन सा तूफान आने वाला है, समाज किस दिशा में जाना। बहुत दुख होता है अंदर से ना, दिल तार तार हो जाता है ऐसी घटनाएं देख के। बचाना मुश्किल हो गया बच्चों को। ये औरतें इतनी इस लेवल तक गिर चुकी हैं। और जरूर ये वीडियो शूट कर रही थी, ये सच्ची घटना तो हो नहीं सकती, मुझे नहीं लगता सच्ची घटना है, क्योंकि कोई व्यक्ति शूट कर रहा है, उसमें कोई जेंट्स बोल रहा है, उनसे सवाल पूछ रहा है, वो बोल रही है कि मैंने इससे शादी की, मैं प्रेग्नेंट हूँ, बच्चा भी बोल रहा है, और बच्चे ने जो शब्द बोले ना, वो शब्द मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, आप समझ जाइए। कोई आ, मतलब बहुत गिरा हुआ लेवल का अगर आदमी में है, किसी औरत से बोला, उससे भी गए गुजरे शब्द वो लड़के ने बोले। ये केवल व्यूज़ का खेल है, ये यूट्यूब से पैसा कमाने का खेल है, और उस खेल में ये समाज को, हमारे देश के बच्चों को इतनी गंदी प्रेरणा दे रहे हैं कि वो बच्चे उन शब्दों को सुनकर क्या सीखेंगे। बहुत तकलीफ है आज अंदर से, दिल समझ नहीं आ रहा कि क्या करूँ ऐसे लोगों के लिए। आप अपनी आवाज़ ज़रूर उठाएगा, कमेंट में मुझे ज़रूर बताएगा, क्योंकि जब मैं यूट्यूब पर आई थी ना, सिर्फ इसलिए आई थी समाज को एक अच्छी गाइडलाइन दे सकूँ, एक जो बच्चियां जो अपनी मांग रखती हैं कि हम परेशान हैं, हम दुखी हैं, उनको मार्गदर्शन मिल सके। लेकिन अब लग रहा है कि इतने घटिया लोगों में जो कीचड़ जो ऊपर तक भर जाता है, उसमें से एक सुई को ढूंढने जैसा काम है। अगर हम समाज को सही दिशा दिखाने का रास्ता ढूंढ रहे हैं तो हम उस कीचड़ में भरे हुए, कीचड़ से भरा हुआ एक कुआं है, उसमें से एक सुई खोज के लाने जैसा काम है। और इस सुई को खोज लाने में कोई हेल्प करने वाला भी है या नहीं, मैं मुझे नहीं पता, क्योंकि इसमें बुराइयां ज़्यादा दिखती हैं, अच्छाइयाँ दिखती ही नहीं। तो thank you दोस्तों, प्रयास तो हमारा जारी रहेगा, हमेशा रहेगा, क्योंकि मैं भी बहुत जिद्दी हूँ और मैं गलत चीज़ों को देख नहीं सकती हूँ, उसके खिलाफ चले ही जाती हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। आप ज़रूर साथ दें इसमें। और डेली सुबह आठ बजे वीडियो आता है, अगर आगे को मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे देश में बच्चों का यौन शोषण हो रहा है और इसे रोकना बहुत ज़रूरी है। भले ही वीडियो के माध्यम से वो उनका लक्ष्य कुछ भी हो, लेकिन दिखाया जा रहा बहुत गलत सोशल मीडिया पर। अगर ये बात आगे तक पहुंची शायद कुछ हो जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कोई इस पर आवाज़ उठाएगा। अगर कोई उठाता है, उस आवाज़ को दबाने वाले दस पैदा हो जाते हैं, लेकिन उस आवाज़ को अगर उठाया जाता है उस पर दस खड़े हो जाते हैं कि आपने ये क्यों बोला। उसकी आवाज़ को दबाने के लिए, उसे घसीटने के लिए, उसको बेइज्जत करने के लिए हज़ार लोग आ जाएंगे। देखिएगा मेरे इसमें एक कमेंट आ रहा है, रिप्लाई देना ज़रूरी नहीं समझती, क्योंकि इंसान जब हद से नीचे गिर जाता है ना, समझने की स्थिति में नहीं होता, तो सबसे बड़ी बात है कि आप चुप रह के बैठ जाओ। चुप रहने का मतलब ये नहीं कि वो अपनी हद पार कर दे। जिस दिन हद पार कर दे तो उसको उसकी हद भी दिखा देना जान जानते हैं। तो कुछ लोग ऐसे हैं, मैं नहीं जानती हूँ कौन है, लेकिन जिस दिन आ गई हद उनकी पार करने में, तो मैं फिर, आप जानते हो जैसे मैं फिर फाइनल करके ही रहती हूँ मैटर को। Thank you, आपका तहे दिल से धन्यवाद। बहुत दुख हुआ ऐसा देख के कि बच्चों को क्या प्रेरणा मिलेगी। आपका क्या कहना कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अब लग रहा है, अब दिल बहुत दुखी है। उस समय जब सोशल प्लेटफॉर्म पे आई थी, बच्चों ने बोला था आप सोशल मीडिया के माध्यम से भी लोगों को प्रेरणा दे सकते हो, ज़रूरी नहीं है आपको स्कूल ज्वाइन करो अगर घर से नहीं जा पा रहे हो। तो मैं इसी वजह से आई थी, लेकिन अब लग रहा है कि उसमें सोशल मीडिया से गंद को साफ करने का मतलब है कि हमें पूरे ही गंद में घुसना पड़ेगा या फिर उस गंद में डूब कर अपनी पहचान खो देनी पड़ेगी। आप कितना सहयोग कर सकते हो मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये गंद साफ होने का नाम तो ले नहीं रही है, लेकिन प्रयास है वो जारी रहेगा। Thank you, आपका तहे दिल से धन्यवाद। अगर आपको लगता है कि आगे मेरी वीडियो आनी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। Thank you, तहे दिल से धन्यवाद।